वाललकम बाग टू प्रोबल्ज। डिसिज सागर। दोस्तो लास्ट वीडियो में बात के थी कि अप श्टॉक्पर दिमाट अकाउंट के से ओपन करना है। अब अकउंट ओपन करने के बाद हमें इसमें अपस्टॉक्प में पैसे डिपोजिट करने वाले हैं। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अप्स्टॉक्स पर पेसे डिपॉजिट के से करने हैं तो उसके लिए हम अप्स्टॉक का एप्लिकेशन ओपन करेंगे हमारे सामे कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा नीचे म अकाउंट्स से डिपॉजिट करने कि हमें कितने पैश से डिपॉजिट करने जो भी आपको जितने भी amount आपको deposit कर रहे हैं उतने amount आपको यहाँ पर इंटर कर देने हैं नीचे लिखा है take up funds from इस account जो आपके upstocks के account के साथ bank account लिंक हैं उसी account से आपको यहाँ पर funds deposit करना है नीचे आपको UPI app का option मिल जाता है continue with UPI app अगर आप करते हों तो आपके mobile phone में जो भी आपका UPI app पे पे टियम फोन पे गूगल पे एमेजन पे तो डिरेक्टली वो एप ओपन हो जाएगा और जितना amount आपने इंटर किया है उतना amount आपको वहाँ से pay करना है तो आपके upstock में पेसे deposit हो जाएंगे अगर हम other payment methods पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें UPI ID का option मिलता है अगर आपके UPI app दूसरे mobile में तो आप यहाँ पर UPI ID एंटर करके कर सकते हो तो UPI ID पे क्लिक करना है निचे continue with UPI ID पे आप क्लिक करते हो तो next page पे आपकी UPI ID आपको यहाँ पर एंटर करना है जो bank account आपका upstock के साथ लिंक ह आपको UPI ID आपको यहाँ पर एंटर करना है UPI ID एंटर करके निचे submit पर क्लिक करने के बाद आपकी UPI app में एक pop-up आजाएगा आपको एक notification आजाएगा upstock की तरह से जितना आपने amount डाला है उतना amount आपको उसमें पे करना होगा तो वह amount आप पे कर देजिए पे करने के बाद आप यहाँ पर प्रोसेस कंप्रेट हो जाएगे और यह funds आपके upstock के account में deposit हो जाएगे तो इस तरिके से आप upstocks में fund deposit कर सकते हो नेक्स्ट वीडियो में हमें बताया है कि upstock से fund withdraw के से करना है तो दोस्ता अगर इस वीडियो से आपको help हुई है तो आप इसे like करें और ऐसी